हलो फ्रेंज, आम चियोदी, वेलकम टू दा चैनल स्मट लर्निंग फ्रेंज, आज कुछ बहुत ही इंपोर्टेंट हमारे और हमारे बच्चों के लिए बस में जाते समय ध्यान रखें फ्रेंज, स्कूल बस तो हम सभी यूज करते हैं और उसे यूज करने के क्या-क्या रूल्स हैं वो भी हमें पता है बट, या तो हम वो सब भूल जाते हैं या फिर जल्द बाजी में हम उसे फॉलो नहीं कर पाते तो फ्रेंज, आज एक रीकैप लेते हैं कि इन रूल्स को फॉलो करना हमारे लिए क्यों जरूरी है सबसे पहला रूल है एक लाइन फॉर्म करना बस में चड़ने से पहले अब ये रूल क्यों जरूरी है क्योंकि हम तो ग्रूप में भी चड़ सकते हैं और जनरली हम ग्रूप में ही चड़ते हैं एक दूसरे को push करके फटा-फट से अपनी मनपसंद seat को पकड़ने के लिए Friends क्यों? देखिए, अब ये देखिए, line में form किया हुए हो तो आपको driver और conductor दोनों देख पाते हैं अगर आप group में होते हो, तो किसी भी बच्चे को एक दूसरे को धका लग सकता है bag, bottle या और भी कुछ चीज नीचे गिर सकती है जिसे उठाने के लिए वो bend हो सकता है और accident के chances बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं क्योंकि जब आप नीचे bend होते हैं, driver और conductor आपको नहीं देख पाते तो always make a line जब भी आपको bus में चड़ना है एक line form करिए, अपनी turn का wait करिए और properly उपर चड़िए second rule है ये देखिए, ये बच्चा क्या कर रहा है, bus के पीछे भाग रहा है और driver और conductor को आवाजे लगा रहा है, जो कि बिल्कुल गलत है कभी भी हमें bus के पीछे नहीं भागना चाहिए, वैसे तो हमें हमेशा stop पर time से ही पहुँचना चाहिए बट अगर किसी भी कारण से हम time पर stop पर नहीं पहुँच पाते तो हमेशा driver या conductor को advance में call कर देना चाहिए पर bus के पीछे भागना is not a safe solution कोई भी वहिकल आ सकता है और आपको टक कर लग सकती है आपकी अपनी bus एक बहुत ही quick break लगा सकती है जिससे आप गिर सकते हो तो दोनों ही cases में आपको हम पहुँच सकता है इसलिए कभी भी bus के पीछे नहीं भागना थर्ड रूल है ये देखे ये बच्चे क्या कर रहे हैं ये bus में से सामान को बाहर फैक रहे हैं और हस रहे हैं which is wrong बच्चों ये हमारे लिए हमारी country के लिए हमारी city के लिए और जो भी बाहर वहिकल चला रहे हैं सब के लिए unsafe है आप सामान फैकते हैं वो एक pressure से नीचे आता है और जो भी two wheeler चला रहा है उसको वो लग सकता है वो उनका रास्ता ब्लॉक कर सकता है eyes ब्लॉक कर सकता है और उनका accident हो सकता है और आप जब ये सब हरकते कर रहे हैं bus में तो आप शोर मचा रहे हैं आप सामान फैक रहे हैं आप हस रहे हैं उससे driver disturb हो सकता है और driver के disturb होने से accident के chances बढ़ जाते हैं तो हमेशा bus में properly, quietly और discipline के साथ ही बैटना है आपको अपने friends के साथ बातें करनी हैं? आप करिए लेकिन अपनी seat पर बैट कर कभी भी खड़े होकर खिड़कियां खोलकर उसमें से सामान बाहर नहीं फैकना चाहिए तो इस rule को याद कर लो bus में से सामान बाहर rapper, topi, copy, page कुछ भी बाहर नहीं फैकना आपके लिए और बाहर वहीकल चलाने वालों दोनों के लिए बहुत ही unsafe है देखे, last rule क्या है ये बच्चे bus में से अपना हाथ और head, hand, सब कुछ बाहर निकाल रहे हैं अब इससे क्या हो सकता है? इससे इन्हें चोट लग सकती है जब भी पास से कोई bus निकलेगी कोई car निकलेगी, कुछ भी तो ये उससे टकरा सकते हैं किसी pillar से टकरा सकते हैं bridge के निचे से जाते समय टकरा सकते हैं और driver का ध्यान बढ़ सकता है वो इन्हें देखेगा तो वो driving में concentrate नहीं कर पाएगा उससे भी accident के chances बढ़ जाते हैं तो कभी भी अपना hand, head या कोई भी body part बस में से बाहर नहीं निकालना चाहिए ये कुछ ऐसे rules हैं जो हम सब को पता है लेकिन follow करने के time हम इने भूल जाते हैं तो बच्चों बहुत ध्यान रखो हमेशा line form करो बस के पीछे कभी मत भागो बस में से सामान कभी मत फैको अराम से बैटो शोर, चिलाना, गाने गाना ये सब चीज़ें driver को disturb करती है अपना head, hand या कोई भी body part बस में से नहीं निकालना चाहिए छोटी सी जर्नी होती है घर से school तक और school से घर तक हम सिर्फ आपको समझा सकते हैं कि इन सब rules को follow करो और अगर आप इन सब rules को follow करोगे आप पिल्कुल safe रहोगे तो इन rules को follow करना है अपने friends को भी बताना है parents को भी कहना है कि इन सब इस तरह की videos और इस तरह के rules को follow करने के लिए बच्चों को बार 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 remind करवाईए ताकि वो ये सब चीजें भूले नहीं आप भी देखिए अपने friends को भी दिखाईए और हमेशा safe रहिए बट चैनल को subscribe करना नहीं भूलना बबाई टेक केर लव यू ओल